Welcome to my kitchen. और कैसे हैं आप लोग? आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ guddi-Paye Ka Salan। Guddi-Paye आपने यकीनन बहुत बार बनाए होंगे और यकीनन बहुत टेस्टी भी बनाए होंगे, लेकिन अगर आप कुछ डिफरेंट टेस्ट करना चाहते हैं, कुछ डिफरेंट बनाना चाहते हैं, तो एक बार आप ज़रूर मेरे तरीके से बनाकर देखिए। ये बहुत टेस्टी सालन बनकर तैयार होता है और यकीनन आप बार-बार बनाना चाहेंगे इसको। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे साथ, मेरे अंदाज़ में guddi-Paye Ka Salan। तो चलिए हम शुरू करते हैं guddi-Paye Ka Salan बनाना। इसके लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक कुकर। कुकर में डाल लीजिए आप तेल और इसको गैस पे रख के गर्म करने के लिए रख दीजिए। तो इसमें तेल डालना आप, तेल आपको जितना डालना है, वैसे तो नॉनवेज में ज़्यादा ही डलता है, उस हिसाब से डालना आप। और इसके अलावा डाल रही हूँ मैं खड़ा गरम मसाला, ये तकरीबन 15-20 काली मिर्च, एक मैं बड़ी इलायची डाल रही हूँ, इसको भी तोड़ के डालें आप, एकदम साबित ना डालें। और ये शाह ज़ीरा डाल रही हूँ थोड़ा सा मैं, ये डाल रही हूँ 5-6 लौंग और ये दालचीनी के 3 टुकड़े, ठीक है। तो तेल अच्छा गर्म करने के बाद आप खड़ा गरम मसाला ज़रूर डालें, ये बहुत टेस्टी लगता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है इसकी। और जब आप ये डाल दें तो इसको अच्छे से तड़का लें, जब बढ़िया तड़क जाए तो इसके अंदर डाल दें आप ये प्याज। इसको स्लाइस करके डाल दिया मैंने, ये एक बड़ी साइज़ की प्याज को लेके वो एकदम बारीक स्लाइस करके डालें आप इसको। इसको बहुत अच्छे से हिला लें आप। हमें इसको गोल्डन नहीं करना, हमें सिर्फ इसको इसका कलर चेंज करना है, बस इतनी ही हमें इसको तलना, हल्की सी, ठीक है। देखिए हल्की सी हमने प्याज को गोल्डन कर लिया, हल्की सी, बिल्कुल गोल्डन भी नहीं, मतलब कलर चेंज करा। अब ले लिया मैंने ये पाए और गुड्डी। ये देखिए पाए गुड्डी को लेकर आप बहुत अच्छे से साफ़ करिए, क्योंकि इसके ऊपर पाए के ऊपर अक्सर वो थोड़ी सी खाल और अजीब से काला काला से रहता है, सही से बाल भी नहीं निकल पाते। तो बढ़िया से आप साफ़ करें और बहुत अच्छे से पानी में डुबो कर बहुत अच्छे से धोएं इसको आप, और उसको फिर डालें। डाल रही नमक, एक चम्मच भर के नमक डाल दिया मैंने। अब सबको अच्छे से मिक्स कर दो, बहुत अच्छे से भून ले, ताकि ये जो guddi-Paye है उसका जो कच्चापन है और जो इसकी एक स्मेल होती है वो सब निकल जाए अच्छे से भूनने से। और जो ये गोश्त पानी छोड़े उसको भी पूरी तरह सुखा लें, बहुत अच्छे से इसको सुखाएं। और उसके बाद डालें 2 प्याले भर के मैं प्याज का पेस्ट। ये तकरीबन 5 मीडियम साइज़ को प्याज को पीस के मैंने बनाया है। तो प्याज का पेस्ट भी डाल दें और उसको भी अच्छे से भून लें आप। अब अभी सिर्फ प्याज का पेस्ट डाल के ही भूनिए, अभी अभी कुछ भी नहीं डालना हमें।
गुड्डी पाए में सबसे ज़्यादा भुनाई अच्छी होना चाहिए, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो प्याज को आप बहुत अच्छे से भून लें आप। थोड़ी सी गोल्डन हो जाए, इतना भुना आप। और उसके बाद डालें इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट। तो मैं एक प्याली भर के डाल रही हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी पहले भून लें आप। प्याज, लहसुन अदरक के पेस्ट को बहुत अच्छे से भून लें, एकदम बढ़िया सा। इसमें भुनाई बहुत अच्छी चाहिए, मैं आपको बार बार यही बात बोल रही हूँ कि आप इसको भूनें अच्छा। ठीक है, अब सूखे मसाले की बारी, एक चम्मच भर के डालिए आप इसके अंदर हल्दी पाउडर और इसके अंदर मिर्ची जाएगी दो चम्मच भर के। मिर्च मसाले अच्छे तेज़ ही अच्छे लगते हैं इसके अंदर। और इसके बाद मैं डाल दूँगी इसके अंदर धनिया। तो मैं डाल रही हूँ इसके अंदर तीन चम्मच भर के धनिया पाउडर। सूखे मसाले डाल दें आप अच्छे से और उसको भी उसके बाद हम भुनाई करेंगे। तो ये तीन चम्मच भर के डाल रही हूँ मैं धनिया का पाउडर। ठीक है, अब इसको भी अच्छे से तला जाए क्योंकि तेल है अभी इसके अंदर तो अच्छे से तला जाएँगे सूखे मसाले भी और बढ़िया भुन भी जाएँगे। और अगर ये चिपकने लग जाए तो आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको भूनते जाएँ। इसको चिपकने मत दीजिएगा। ये देखिए, थोड़ा मेरा जो प्याले में मसाला था उसमें मैंने पानी डाल लिया था और उसको भून लेती हूँ मैं इससे। तो मैं आपको बार बार यही बात बोल रही हूँ, आप भुनाई बहुत अच्छी करें क्योंकि हम जितनी अच्छी भुनाई करेंगे इतना ही अच्छा टेस्ट हमारा गुड्डी पाए का आएगा। तो आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल के भूनते रहें इसको। वो जब बहुत अच्छी से खुशबू आने लग जाए, तब जाके इसके अंदर हम पानी डालेंगे। देखिए, तेल भी छोड़ दिया मसाले ने, भुन भी बहुत अच्छा गया है। तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के भी भूनती जा रही हूँ। ये देखिए, कितना अच्छा कलर आया, बहुत अच्छी खुशबू आ रही, बहुत अच्छा भुन गया है ये हमारा। देखिए, आप इसको चेक कर लें, जब बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाए और आपको लगे पूरी तरह ही अच्छे से मसाला भुन गया, तभी इसके अंदर हम पानी डालेंगे। बिल्कुल कच्चापन मत रहने दीजिए, वरना जब हम पानी डाल के पकाएंगे तो बहुत अच्छा नहीं लगेगी इसके टेस्ट। ठीक है, अब ये पूरी तरह भुन गया, अब मैं इसके अंदर डाल लेती हूँ पानी। पानी आपको जितनी भी थिक इसके वो रखना है ग्रेवी, आप उतनी ही रखें। वैसे इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ही ग्रेवी अच्छी लगती है, क्योंकि हम अक्सर मोटी रोटी या ज्वार की, मक्का की रोटी के साथ खाते हैं तो बहुत अच्छी लगती है। तो अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर दो मग्गे भर के पानी।
अच्छा पानी इसमें ज़्यादा ही लगेगा, इसलिए कि अपन जब अभी तो अपन इसको फिर वापस गलाना भी, वो गलाने में लंबा टाइम लगता है, तो हम पानी एक ही बार डाल रहे हैं ना, इसलिए हम जितना हमारे को ग्रेवी रखना उससे थोड़ा ज़्यादा ही पानी लगेगा इसके अंदर, ताकि अच्छे से गल जाए। उसके बाद बढ़िया से पकने के बाद भी इसमें ग्रेवी इतनी रहे जितनी हम चाहते हैं, ठीक है। तो मैंने एक मग्गा भर के पानी डाल दिया, फिर और मैं ले लेती हूँ ये दो प्याली भर के और पानी डाल रही हूँ इसके अंदर में। पानी इसी टाइम डाल लें आप, बाद में मत डालिए, वरना पानी कच्चा रहेगा तो उसका टेस्ट अलग आएगा। तो पानी इसी टाइम आप जितना भी आपको ग्रेवी रखना इतना पानी इस टाइम डालना। ज़्यादा थिक मत रखिए, ज़्यादा थिक अच्छा भी नहीं लगता और दूसरा उसके अंदर उसका अर्क नहीं निकल पाता। जो हम गुड्डी और पाए डाल रहे हैं उसका हमें उसका जूस भी, उसका अर्क भी डालना निकालना इसके अंदर। वो बहुत देर पकेंगे भी क्योंकि ये बहुत आसानी से गलते भी नहीं। तो चलिए मैंने पानी डाल दिया एक बड़ा डोंगा भर के और दो प्याली भर के, तकरीबन समझो दो डोंगे हो गया वो पानी। और कुकर के ढक्कन को लगाकर और हम इसको रख देंगे तकरीबन नहीं करके 20-25 मिनट के लिए। वो कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे, उसके बाद खोलेंगे। देखिए तो मैंने तकरीबन 25 मिनट के लिए मैंने रख दिया था उसको गलने के लिए। वो कुकर ठंडा हो गया, उसके बाद खोला मैंने, चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से गल गया, एकदम बढ़िया गल जाना चाहिए, पूरी तरह गला हुआ ही, ज़्यादा गला हुआ ही अच्छा लगता है। वो ज़्यादा गलने के बाद ही इसमें अर्क निकलता है, इसका जो guddi-paye का सूप है बढ़िया सा बनता है, एकदम बढ़िया सा अर्क निकलता है, इसका जूस निकलता है जो हमें बहुत टेस्टी लगता है इसमें। चलिए वापस गैस को ऑन कर लेते हैं और इसको वापस पकने के लिए छोड़ देते हैं। अब इसको कवर करके हम बिना ढक्कन कुकर का लगाए हुए सिंपल ढक्कन लगा के और तकरीबन 20 से 25 मिनट आप बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसको पकने दें। ये देखिए 20-25 मिनट बढ़िया से एकदम साइड में रख दें आप, वो एकदम स्लो फ्लेम पे बढ़िया से पकने दें। तो इससे पाए guddi ka salan का जो उसका जूस है वो पूरी तरह निकल जाएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। आप ज़रूर मेरे तरीके से एक बार ट्राई करके देखें, बहुत अच्छा लगेगा आपको ये, ठीक है। खूब अच्छा सा पक जाए बढ़िया, तो उसके अंदर डाल दें आप गरम मसाला पिसा हुआ। तो आधा चम्मच मैंने गरम मसाला भी डाल दिया पिसा हुआ, उसको भी दो मिनट के लिए कवर करके रख दें ताकि इसकी खुशबू अच्छे से बस जाए हमारे गुड्डी और पाए में। तो गरम मसाला डालने के बाद आप ढक दें दो मिनट के लिए, बस ज़्यादा देर नहीं ढकना हमें, खुशबू बहुत अच्छे से बस जाए, बस इतनी ढकना हमें। गैस को ऑफ़ कर दें आप। और ये देखिए बढ़िया सा एकदम guddi-paye ka salan बनकर तैयार है। वो बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए निकाल लेते हैं इसको एक डिश में।
इसको आप गलाइए ज़्यादा, बहुत गला हुआ ही अच्छा लगता है ये। और बहुत अच्छा सा अर्क निकल जाता है हमारे गुड्डी का भी और पाए का। तो बहुत अच्छे से गलाइए, बहुत टेस्टी रहता है। इसको आप चाहें तो मक्का की रोटी के साथ खाइए या मांडे के साथ खाइए, जो आपको पसंद है उसके साथ खाइए। बहुत टेस्टी, बहुत बढ़िया। गर्मा गर्म खाइए, ट्राई कीजिए, इंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिए, उससे मेरी रेसिपी की सारी नोटिफिकेशन आपको सही वक्त पे पहले से पहले मिल सकेगी और आप उसको ट्राई और एंजॉय कर सकेंगे। तो आप ऐसी ही रेसिपी देखने के लिए आगे भी मेरे चैनल पे बने रहिए, मेरे साथ बने रहिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपकी रेसिपी कैसी बन रही है। और आपको अगर कुछ भी इसमें चेंज करना है तो वो भी मुझे कमेंट करके बताइए, उससे भी मुझे आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो चलिए ट्राई कीजिए, एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगली एक और ऐसी ही एक और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.